ये वीडियो जो है क्लास 10 के विद्यार्थियों के लिए जो कि विहार बोड का एक्जाम देने वाले हैं और ये वीडियो उन लोगों के लिए नहीं है जो कि उर्दू पढ़ते हैं उन लोगों के लिए भी विडियो बनाया जाएगा हिंदी का ये उन लोगों के लिए है जो संस्क्रीट पढ़ते हैं और उनका 100 मार्क्स का जो हिंदी है तो यह बिहार बोड में पहला लेशन जो आपके हिंदी की किताब का है यानि कि जिसको भीम राव अंबेदकर ने लिखा है जैसा कि आप लोग जानते हैं भीम राव अंबेदकर के बारे में और नहीं जानते हैं तो यहां से थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि भीम राव अंबेदकर संभीधान के निर्माता माने जाते हैं उन्होंने संभीधान को लिखा है पूरी की पूरी जीवनी पड़े कि उनका जिन्दगी कैसा रहा वो कैसे परिवार से आते थे और इतनी बड़ी मतलब देखा हुआ तो अफे रही रही है तो आखिर्कार इन्होंने लोगों को दबाने के बाएवजुद में संभीधान का निर्माड कर दिया याणि कि ये इक आपकी ज्यादा 최근 किया है बिख scrambled क्या भीम अमबेदकर के माता का क्या नाम था और पीता का क्या नाम था थोड़ासे इनके बारे में हम तो कुछ लोजिक लेकर करके हैं थोड़ा सा समझेगा कैसे याद रखेंगे भीम राव जो यह नाम लिखा है तो भीम से आप लोग याद रखेंगा माता का नाम था भीमा भाई याद रखेंगा माता का नाम भीमा भाई यह भीम राव से सिर्फ भीम से याद तो याद रखेगा जब यह भीम रहां अंबेद करके नाम में रा और माराम यहां लिखा है यानि कि इनके नाम में इनके माता और पिता का नाम चीपा हुआ है देखिए कैसे यहां से भीमा भाई आप लोग याद भीम से भीमा भाई याद रखेगा और यह रा और माराम तो राम जी सकपाल याद रखिएगा ठीक है मीद करते हैं कि समझ में आया होगा इनकी सिक्षा जब यह प्राइमरी सिक्षा तो अपने गाव में ही लिए मतलब दिहात में ही लेकिन थोड़ा सा बड़े हुए तो इनके टाइलेंट को देखती हुए मतलब बहुत लोगों ने समर और उसके बासे अभिकिस किस्टियों से मोटीवेट रहा है यानि की होता है जिरी में सब जैसे कि अलग-ऒलो और वैक्ति के फैन हुथे उनके बातों को मानते हैं उसी ये साब से इनके प्रेणना के शूरत कौन-कौन रहा इतो बुद्ध जी कभी दास जोती व्याफुले इनके प्रेड़ना के स्रोत रहे, इनहीं से प्रेड़ित हो करके आगे ये अपना कदम उठाते थे इन्होंने बहुत मेहनत किया और इनके परमुख रचनाय है, बहुत सरा किताब भी लिखें और ये सबसे ज़्यादा जो किताब लिखें कास्ट पर लिखें, आखिर इनको सबसे ज़्यादा परिसानी यहां के जाती प्रता से थी, यानि के जाती प्रता जो सिस्टम चल रहा था, की बड़ा जो जात है ठीक है, वो अपने आपको हमेसा बड़ा समझता और छोटे यहां पर इंसानीप के नाम पर लोग एक दूसरे कुभवारा भी आ कर दे रहा है। सिरफ इंसानित ही होना चाहिए कि सारे लोग एक समान है। इसलिए इनकी सबस्ज vapor है किताब कास्ट बारे में इनकी रचना है इनकी रजना है the caste in India, their mechanism, who are they, who are सुक्राज यानि कि बाबा साहब अंबेतकर संपूर्ण वाग्यांग 21 खंड़ों में यहाँ पे जो है वांग में इसका मतलब वो जैसे साहित्य समझते होंगे आप ठीक है साहित्य जो लिखा जाता है तो बाबा साहब अंबेतकर संपूर्ण वाग्यांग में 21 खंड़ों में प्रकासित हुआ और देखिए कोई भी किताब अगर प्रकासित होता है तो किसी के माद्यम से होता है या फिर किसी संस्ता के माद्यम से होता है तो उस संस्ता का नाम कि यानि बहुत सारे बुक लिखे हैं किताब लिखे हैं उसी के एक छोटा सा निबंद लिखे हैं स्रम विभाजन और जाती प्रथा यानि कि यहां आप देख सकते हैं यहां पर स्रम विभाजन और जाती प्रथा यहां पर स्रम विभाजन और जाती प्रथा वो जाती के बारे में लिखे हैं कि जो स्रम का विभाजन हुआ है पहले के लोग किस तरह से जात पात बनाए भगवान ने तो इनसान ही सब को बनाए लेकिन यहां पर आ करके लोग जात पात एक दूसरे को माट लिए कि तुम अलग जात के हो तुम बड़े जात के हो तुम छोटे जात के हो यहां पर और इ बिभाजन बोले कि देखिए जाती के अधार पर स्रम का भी भाजन नहीं होना चाहिए इससे की अपना देश डेवलप नहीं करेगा अगर मान लेजिए कुछ दिर के लिए कि कोई एक लोहार जात का है यहां ध्यान से समझेगा कोई भी आदमी है जो लोहार जात का है उसको ल एक्ति को इंट्रेस्ट नहीं है तो उस काम को कभी वो आगे तक नहीं बढ़ा सकता है और उस काम में कभी सफल नहीं हो सकता है और इस तरह से उसका विकास कभी नहीं हो सकता है हमेशा वो और नीचे दबते चला जाएगा और कहा जाता है कि हर एक नागरी का विकास ही पू भी भाजन जैसे टॉपिक आपसे पूछ दे कि स्रम का भी भाजन जाती के अदार पर करना उचित है या नहीं कि यहां के लोग किस टाइप के समर्थन देते हैं यहां तो देख सकते हैं कि बड़ा दुख का बात यह भीम राम इतकर जी बोले हैं कि जाती वाज की कमी यह नही काम का बटवारा किजिए मानिजे की अगर लुहार का काम है बढ़ाई का काम है ठीक है वेल्डी मिस्तरी जो भी अपना काम है अलग-अलग काम का बटवारा किजिए क्योंकि जो काम हमको इंट्रेस्ट आएगा जो काम अलग-अलग वेखती हो को करने में मज़ा आएगा व पर मानने जिए कि एक छोटा सा जात किस कोई भी लिल कुछ दरी के लिए अगर हम मानने अलग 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 कास्ट में अलग अलग काम होता है कुहार का लेते हैं कुहार का काम है घड़ा बनना और बताइए कि आज जितने भी बरतन बन रहे हैं वो सब टेक्नलोजी द्वारा अगर देखें तो मसीन से बरतन बनाए जाते हैं अगर वो वेक्ति हमेशा मिटी का ही काम करते रहे और कुछ अच्छा नहीं करें कुछ नया नहीं सिखें तो वो कभी भी जिंदगी में आगे नहीं बढ़ सकता है और इस हिसाब से बुखमरी की स्थिति आ सकती है तो यहां स्राम का विभाजन कैसे होना चाहिए तो रूची के अधार पर जिसका में मन लग रहा है उसके हिसाब से आप काम का बटवरा कीजिए जाती के अधार पर स्राम का बटवरा भुखमरी का कारण हो सकता है अगर आप जाती के अधार पर काम को बाटिएगा अगर उस काम को कर अब इस जात में जनम लेगा तो इस जात का काम यानि कि पेशा अगर माने ये खेती करना है तो अब लड़का पैदा होगा तो खेती ही करेगा अब कितना भी अगर वो लड़का पैदा हो गया बड़ा हो गया अब बड़ा होने के बाद से उसको खेती करने में मन नहीं लेगा फे भी उसको दबाव दिया जाता था कि तुम जिस जात में जनम लिये हो उस जात का पेशा यानि कि उस जात में खंदानी रूप से लोग काम खेती के हैं तो तुमको भी करना पड़ेगा अगर उसमें उसका मन नहीं लेगा तो वो कभी भी खेती से आगे नहीं बढ़ सकता है और जब वो आगे नहीं बढ़ेगा अगर एक एक व्यक्ति अपने काम में रूची नहीं रखते हैं तो इस तरह से अपने देश का भी विका जान हुआ एक तो हो गया कि डिसाइड पहले ही हो जाता था कि यह कौन से जात में पैदा होगा तो इसको कौन सा काम करना है दूसरा कि जैसे की काम का जब बटवारा हुआ तो उस हिसाब से जाती को लोग बाट दिये और यहां पर अब लगे उच और नीच समझे पंडी जी क काम है मतलब अगर प् Hearts करना जो भी उनका काम है अपना गना खर रहे हैं और छोटे गयाने की जातिवाद में यहीँ आ गया जातीवाद ही चोटा जात का गया है तो इसके पास में बैठो इसके इसके पास बैठ करके खाना नहीं खाओ, इस सबसे ज्यादा मतलब दुख की बात हो गई, बिडमना की बात हो गई, यहाँ पे, अब बोला गए, ठीक है, चलिए मानते हैं कि जाती के अधार पर, मानिजे कि इस्रम का बटवारा नहीं होना चाहिए, तो एक बाद बते हैं, जब उचे ज बाद दिया है, देखिये यहाँ पे, आदऱ् समाज के लिए क्या होना चाहिए, सारे लोग सवतंत्र हो, ठीक है, सब में समानता हो, सब लोग आजाद हो, सब लोग एक होके रहें, और भाई-भाई समझ की एक दुसरे के काम में सही हो करें, और तब आगे बढ़ें, ठीक से रहें एक जूट होकर करें कि पता ही नहीं चले कि कौन गरीब है कौन अमीर है तो यही है स्रम भी भाजन और जाती प्रथा इस पूरे के पूरे पार्थ में बताए गया है उमीद करते हैं कि यह टॉपिक बढ़िया से समझ में आया होगा अफिर अगले वीडियो में जो कि अगला टॉपिक जो भी है उसको हम लेकर करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद